Hello healthy foodie family, welcome to my YouTube channel healthy foodie. दोस्तों, आज मैं आपसे बात करूंगी उन खाने पीने की चीज़ों के बारे में जिनमें Omega 3 Fatty Acid पाया जाता है। ओमेगा 3 एक ऐसा इम्पॉर्टेंट फैटी एसिड है जो शरीर के लिए तो बहुत ही ज़रूरी है, लेकिन शरीर खुद इसका निर्माण नहीं कर पाता, इसीलिए इसे डाइट के जरिए ही शरीर में लेना पड़ता है। हार्ट को सुरक्षित और हेल्दी बनाए रखने में Omega 3 Fatty Acid का बहुत ही बड़ा रोल होता है। इसके अलावा ये हमारे ब्रेन को भी दुरुस्त रखता है और चिंता, तनाव, डिप्रेशन जैसी परेशानियों से भी बचाव करता है। Omega 3 fatty acid diet में ना लेने से शरीर में अंदर ही अंदर किसी ना किसी वजह से सूजन पैदा होती रहती है और इसके अलावा जोड़ों में दर्द, पिंडलियों में दर्द, बिना काम किए ही शरीर थका थका सा महसूस करता रहता है, त्वचा रूखी पड़ जाती है, शरीर की इम्यूनिटी घट जाती है, आंखों की रोशनी भी कम होने लगती है, बाल ज़्यादा टूटने लगते हैं, ब्लड प्रेशर भी हाई हो जाता है। तो इन सब दिक्कतों से शरीर जूझता रहता है। तो ऐसे में आज हम जानते हैं कौन से खाने पीने में Omega 3 Fatty Acid अच्छा होता है। पहला है अखरोट। दोस्तों, अखरोट में भरपूर मात्रा में Omega 3 Fatty Acid पाया जाता है। 30 ग्राम अखरोट में ही कम से कम 2.5 ग्राम तक का Omega 3 Fatty Acid मौजूद होता है। इसे खाने से याददाश्त तो बढ़ती ही है, साथ ही ये हमारे नर्वस सिस्टम के लिए भी अच्छे होते हैं। अखरोट खाने से शरीर में गुड कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ता है और हार्ट भी स्वस्थ रहता है। दूसरा है फ्लैक्सीड यानी कि अलसी के बीज। दोस्तों, अलसी के बीज भी Omega 3 Fatty Acid के लिए एक और बहुत ही अच्छे बेहतरीन सोर्स हैं, जो मार्केट में तेल की फॉर्म में, पाउडर की फॉर्म में, कैप्सूल्स के रूप में और यहाँ तक कि इसका आटा भी उपलब्ध होता है। ये कब्ज, डायबिटीज, हाई कोलेस्ट्रॉल, दिल से जुड़ी कोई भी बीमारी को रोकने में और हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए फ्लैक्सीड्स फायदेमंद होते हैं। तीसरा है अंडे। दोस्तों, अंडों को भी Omega 3 Fatty Acid की कमी को पूरा करने के लिए खाया जाता है। अंडा खाने से शरीर को एनर्जी मिलती है और कई सारे और महत्वपूर्ण पौष्टिक गुण जैसे कि vitamin E, folic acid, protein, ये सब भी शरीर को मिलते हैं और साथ ही इसके अलावा अंडों को खाने से शरीर की मांसपेशियों में भी ताकत आती है। अगला है पालक। दोस्तों, पालक में भी Omega 3 Fatty Acid भरपूर मात्रा में पाया जाता है। 100 ग्राम पालक में ही कम से कम 40 mg तक का Omega 3 Fatty Acid मौजूद होता है, जो शरीर के विकास को बढ़ाने में, मानसिक संतुलन को सुधारने में, दिल के रोगों से दूर रखने में, हड्डियों को मजबूती दिलाने में, खून की कमी को पूरा करने में, इन सब में पालक अपना योगदान अच्छा दिखाती है।
आखिरी में है फूल गोभी। दोस्तों, फूल गोभी में भी ओमेगा 3 फैटी एसिड मौजूद होता है, जो कि शाकाहारी यानी कि वेजिटेरियन लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। एक मीडियम फूल गोभी में ही लगभग 208 मिलीग्राम तक का ओमेगा 3 फैटी एसिड पाया जाता है और 62 ग्राम का ओमेगा 6 फैटी एसिड, जो कि अच्छा है। और ये हमारे वजन को घटाने में, हाई ब्लड प्रेशर को कम करने में और शरीर की सूजन को कम करने में भी फूल गोभी अच्छी होती है। तो दोस्तों, ये थी ऐसी खास खाने पीने की चीज़ें जो ओमेगा 3 फैटी एसिड को शरीर में बढ़ाने के लिए फ़ायदेमंद होती है।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए अपने फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए इस यूट्यूब चैनल को जिसका नाम है Healthy foodie, ताकि आपको न्यू अपडेट्स मिलते रहें। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, thank you.